दोस्तों, आप लोगों में से भी कई कैंडिडेट के मन में ये क्वेश्चन चल रहा होगा कि आपकी परसेंट यहाँ पर पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर ही है, तो क्या आपको पोस्ट ऑफिस जीडीएस के लिए फॉर्म फिल कर देना चाहिए, क्या आगे चल के इसकी मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ सकता है? तो ऐसी कई सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस वीडियो में जानने को मिलेंगे, तो वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखिएगा। और दोस्तों, चैनल पर पहली बार आए तो फटाफट से लाल वाली बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसी जॉब से रिलेटेड वैकेंसियों की जानकारियां मिलती रहें। सबसे पहले तो हम यहाँ पर बात करते हैं कि पोस्ट ऑफिस जीडीएस की मेरिट लिस्ट यहाँ पर डिपेंड किस पे करती है। मतलब जैसे कि आपको पता ही होगा कि आपके टेंथ की परसेंट के आधार पर इसके मतलब फॉर्म फिल हो रहे हैं और इसकी मेरिट लिस्ट जो बनेगी वो टेंथ की परसेंट के हिसाब से ही बनेगी। तो यहाँ पर कई कैंडिडेट की परसेंट पचपन के आसपास ही रह सकती है, वो भी इसका फॉर्म फिल करेगा। कई कैंडिडेट की परसेंट यहाँ पर नब्बे नब्बे बानवे के आसपास भी हो सकती है और पंचानवे के आसपास भी हो सकती है, वो भी इसका फॉर्म फिल करेगा। मतलब ज्यादातर सब कैंडिडेट्स फॉर्म फिल करते हैं इसका, और कई लोग इसमें ज्वाइनिंग भी लेते हैं अगर उनका नाम आ जाता है, और कई लोग बोलते हैं कि भैया रहने देते हैं, छोड़ देते हैं, इससे अच्छा अच्छा मतलब आगे एग्जाम देने को मिलेंगे तो उसमें हम फॉर्म फिल करेंगे, और वो छोड़ देते हैं नाम आने के बाद भी। तो यहाँ पर मेरिट लिस्ट इसी आधार पर मतलब डिपेंड करती है कि आपके यहाँ पर नंबर कितने आ रहे हैं और कितने कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल कर रहे हैं। अब अगर यहाँ पर मैं अपना ही एग्जांपल देके बताऊं तो कई सारे कैंडिडेट मेरे पास भी फॉर्म फिल करवाने के लिए आते हैं, जहां पर मैं ग्वालियर के आसपास का हूं, लेकिन फिर भी कई सारे कैंडिडेट यहाँ पर मंडला या फिर बालाघाट के लिए फॉर्म फिल करवाते हैं। ऐसा क्यों है? आपके मन में भी ये क्वेश्चन चलता होगा कि भैया मुझे जहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी है वहाँ पर फॉर्म डालना चाहिए, लेकिन आप लोगों ने ये चीज़ नोट नहीं की होगी, लेकिन ये ऑनलाइन वाले जरूर नोट कर लेते हैं कि जहां पर वैकेंसी ज़्यादा है सबसे ज़्यादा फॉर्म वहीं पर डाले जाते हैं, भले ही आप वहां से कितने भी दूर के हैं। अब ये मतलब थोड़ा वैसा एरिया लग जाता है बालाघाट मंडला, फिर भी कई सारे कैंडिडेट यहाँ पर फॉर्म डाल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा है, तो इस हिसाब से यहाँ पर थोड़ी मेरिट भी ज़्यादा से जाएगी। भले ही वैकेंसी यहाँ पर ज़्यादा है लेकिन कैंडिडेट जिस हिसाब से यहाँ पर फॉर्म डालते हैं। अब मेरी शॉप पर ही मान लीजिए अगर मैंने यहाँ पर सौ बच्चों का फॉर्म फिल किया है तो यहाँ पर चालीस या से पचास कैंडिडेट तो यहाँ पर मंडला या फिर बालाघाट वाले ही आ गए। मतलब अगर मंडला वाले चालीस कैंडिडेट आए हैं तो अलग से पचास कैंडिडेट के आसपास बालाघाट वाले आ चुके हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि भैया मंडला और बालाघाट की मेरिट कुछ ज़्यादा ही ना हाई ना चली जाए, मतलब और सभी डिवीजन के हिसाब से मंडला और बालाघाट की मेरिट ज़्यादा हाई ना चली जाए। ऐसे भी आपको थोड़ा, आपको तो जानकारी होगी नहीं इस चीज़ की, तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन वाले के से संपर्क करना है, मतलब जहाँ पर आप फॉर्म फिल करवाने जा रहे हैं या फिर खुद ही फिल कर रहे हैं, फिर भी आपको जानकारी थोड़ी ले लेनी है कि भैया आपके पास यहाँ पर कितने कैंडिडेट आ रहे हैं, मतलब किस डिवीजन के हिसाब से सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल हो रहे हैं, तो उसी हिसाब से आपको फिर देख के रखना भरना पड़ेगा यहाँ पर फॉर्म। तो क्या है, डिवीजन के हिसाब से ही मेरिट थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो जाती है, मतलब ज़्यादा अंतर नहीं रहता है यहाँ पर, लेकिन कुछ परसेंट का यहाँ पर अंतर रह जाता है। लेकिन अगर आपकी परसेंट उनके बीच में आ जाती है तो आपकी यहाँ पर मेरिट लिस्ट में नाम आ सकता है। फिर भी दोस्तों पोस्ट ऑफिस जीडीएस की मेरिट लिस्ट के लिए मैंने एक से एक वीडियो और बना दी थी, जहां पर मैंने विद प्रूफ आपको दिखाया था कि पिछले साल कौन से डिस्ट्रिक्ट से या फिर कौन, कौन से डिवीजन से यहाँ पर कितने परसेंट से मेरिट गई थी। तो उसकी लिंक मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस वीडियो के बाद आप उस वीडियो को जा सकते हैं, चाहे तो मेरे TELEGRAM CHANNEL को भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप उस वीडियो को देखेंगे तो उसके लिए आपको ज्वाइन करना पड़ेगा मेरा TELEGRAM CHANNEL, जिसमें मैंने कुछ डॉक्यूमेंट्स वगैरह पीडीएफ वगैरह डाल रखी है यहाँ पर मेरिट लिस्ट के लिए, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हो और अपने स्टेट के हिसाब से आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हर स्टेट की मेरिट लिस्ट डाल रखी है अपने TELEGRAM CHANNEL पर, तो एक बार ज्वाइन जरूर कर लेना और साथ में उस वीडियो को भी देख लेना जहां पर आपको जानकारी मिल जाएगी कि किस तरीके से आपको उस मेरिट लिस्ट को चेक करना है, जिसके आप हिसाब से आपको पता चल जाएगा कि भैया आपके राज्य में यहाँ पर या फिर आपके डिवीजन में यहाँ पर कितने से मेरिट लिस्ट जाने वाली है, कितनी परसेंट से मेरिट लिस्ट जाने वाली है। अब यहाँ पर एक फैक्टर ये भी हो सकता है पोस्ट ऑफिस जीडीएस की मेरिट लिस्ट कम ज्यादा होने का, कि जब भी आप इसका फॉर्म फिल करने जाएंगे शॉप पर और आप देखेंगे कि आपसे ज्यादा परसेंट वाले इसमें फॉर्म फिल करवा रहे हैं और आपके मन में ये विचार चलेगा कि भैया मुझे इसका फॉर्म डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए, क्या मैं कोई गलती तो नहीं कर रहा हूँ। तो सबसे पहले बात तो आपको ये देखनी है कि भैया यहाँ पर ज़्यादा चार्ज कोई नहीं लग रहा है। अगर आप जनरल और ओबीसी कैटेगरी से या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर सौ रुपये आपकी फीस कट रही है और जो ऑनलाइन वाला चार्ज ले वही लग रहा है। और इसके बाद अगर आप एस सी एस टी कैंडिडेट है तो मैं तो ये कह रहा हूँ आपको हंड्रेड परसेंट इसका फॉर्म फिल करना चाहिए, क्योंकि इसमें कोई आपकी फीस वगैरह भी नहीं लग रही है, सिर्फ ऑनलाइन वाला जो चार्ज लेगा वही आपका लगेगा। तो आपको हंड्रेड परसेंट इसका फॉर्म फिल कर देना चाहिए। और इसकी मेरिट लिस्ट की आपको ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि आप अगर ये सोचेंगे कि भैया मेरी मेरिट लिस्ट में यहाँ पर नाम नहीं आने वाला है, मैं क्यों इसका फॉर्म फिल करूँ, तो कई सारे और भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो यही सोच रहे होंगे कि भैया मेरी मेरिट लिस्ट में मुश्किल ये मेरा नाम आ जाए तो मैं क्यों इसका फॉर्म फिल करूँ। तो यही अगर आप सभी लोग सोचने लगेंगे तो, तो मुझे लग रहा है मेरिट लिस्ट काफ़ी ज़्यादा कम से जाने वाली है। तो इस वजह से आप लोगों को ज़्यादा चार्ज इसमें कट नहीं रहा है, आप लोगों को हंड्रेड परसेंट इसका फॉर्म फिल करना चाहिए। और मैं आपको अभी स्क्रीन पर ले जाकर दिखा दूंगा कि आपकी कैटेगरी में कितने परसेंट से मेरिट लिस्ट जा सकती है। साथ में इसकी जो फोटो है, जो ओरिजिनल इमेज फाइल है, वो मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर डाल दूंगा। आप चाहें तो मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आपको कई और, मैंने जैसे ही आपको शुरुआत में बताया, कई और पीडीएफ वगैरह आपको मेरे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएंगी, तो प्लीज़ मेरे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लीजिएगा। आ जाते हैं स्क्रीन पर। यहाँ पर जैसे कि आपको दिख रहा है ये ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की में यहाँ पर जो परसेंट वेरी कर सकती है, यहाँ पर थोड़ी बहुत परसेंट यानी कि पाँच दस परसेंट यहाँ पर वेरी कर सकती है, आगे पीछे हो सकती है आपके राज्य के अकॉर्डिंग, यानी कि मतलब फिक्स नहीं है ये, इससे कम ज़्यादा हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है पाँच दस परसेंट के हिसाब से। जैसे कि यहाँ पर इक्यासी है तो यहाँ पर सत्तर इकहत्तर भी हो सकता है। तो आपको देख लेना, आपके ये राज्य बाय राज्य डिपेंड करता है यहाँ पर कितने ज़्यादा फॉर्म फिल होते हैं, कितने कम फॉर्म फिल होते हैं। और हाँ, आपको एक चीज़ और नोट करनी है, जैसे कि आप ऑनलाइन वाली शॉप पर जाते हैं जानकारी लेने, तो आपको ये देखना है किस जगह पर सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल किए जा रहे हैं, किस जगह पर कम फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। मतलब उसके बीच का आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे कम फॉर्म कहाँ पर फिल हो रहे हैं। मतलब कई कैंडिडेट, कई ऑनलाइन शॉप वाले आपको बता देंगे कि यहाँ पर आपके सबसे ज़्यादा फॉर्म फिल हो रहे हैं, बालाघाट में वाले कैंडिडेट सबसे ज़्यादा मेरे पास आ रहे हैं, या फिर आपके राज्य में मतलब आपके डिवीजन में तो आसपास होंगे ही, मतलब ज़्यादा नहीं होंगे, लेकिन ज़्यादातर लोग जो जहाँ पर सबसे ज़्यादा वैकेंसी है वहाँ पर ही फॉर्म फिल करेंगे। आप देख लेना अपने आसपास की जो ऑनलाइन वगैरह की शॉप है उस पर जाकर आपको पता चल जाएगा। यहाँ पर ई कैटेगरी की जो मेरिट लिस्ट अंदाजे से जाने वाली है वो इतने परसेंट के बीच में जाने वाली है। उसके बाद जनरल कैटेगरी में इस हिसाब से जा सकती है, क्योंकि पिछली साल की जो यहाँ पर मेरिट लिस्ट गई थी वो इनके अकॉर्डिंग ही गई थी। जैसे कि मैंने आपको बताया थोड़ा बहुत और कम ज़्यादा हो सकता है, यहाँ पर फिक्स नहीं है ये। एससी कैटेगरी में आप देख सकते हैं, यहाँ पर एसटी कैटेगरी में भी आप देख सकते हैं और विकलांग कैटेगरी में भी आप देख सकते हैं। तो इस हिसाब से यहाँ पर मेरिट लिस्ट डिपेंड कर सकती है। अगर आपको फिर भी कोई जानकारी या इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, चाहे तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, उसमें मुझे पर्सनली मैसेज करके पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा आपके कमेंट और मैसेज का रिप्लाई करने का। और दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया काफ़ी सारी काम की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो लिंक एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। चाहे तो मेरे ब्लॉगिंग चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर मैं ट्रैवलिंग से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस डालता रहता हूँ।